बात करने के लिए लॉगिन करें W W W dot astro tak dot com.
नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपकी होस्ट न्यूमेरो वान्या। आज हम बात करेंगे मूलांक सात की। दोस्तों, जिन भी जातकों का जन्म किसी भी महीने की सात तारीख, सोलह तारीख या फिर पच्चीस तारीख को हुआ, वो लोग मूलांक सात की कैटेगरी में फॉल करते हैं। अगर आपके डेट ऑफ बर्थ का टोटल जो है सेवन पर आता है तो आप भाग्यांक सात पर फॉल करते हैं। तो अगर आप इनमें से किसी भी उसके लिए एप्लीकेबल हैं तो ये सारे प्रोफेशंस जो हैं आपकी लाइफ में आपको बहुत ज़्यादा सूट करते हैं। दोस्तों, मूलांक सात जो होता है उनके कारक होते हैं नेपट्यून, जिसको हम हिंदी में केतु भी कहते हैं। दोस्तों, जल्दी से हमारा astro tak चैनल जो है सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो के अंत तक बने रहिए क्योंकि लास्ट में हम आपके लिए शेयर करेंगे बोनस टिप जो कि सभी नंबर्स के लिए एप्लीकेबल है। तो दोस्तों, मूलांक सात की अगर हम बात करें, इनकी लाइफ में थोड़ा सा अकेलापन होता है, थोड़ा सा इनकी लाइफ में जो है आइसोलेशन होता है। कई बार उनको लगता है कि जीवन में जो है हम सब कुछ छोड़ छाड़ के जो है ईश्वर की प्राप्ति के लिए चले जाएं। कुछ लीडर्स जो हैं, कुछ बॉलीवुड इंडस्ट्री से अगर हम बात करें, कुछ लोग जैसे करण जौहर हो गया, एकता कपूर हो गई, राम गोपाल वर्मा जो है, ये सारे जो है नंबर सेवन से बिलोंग करते हैं। अगर हम प्रोफेशंस की बात करें, लेकिन इससे पहले हम थोड़ा सा इनकी नेचर पर थोड़ा सा इंसाइट थ्रो करते हैं। दोस्तों, अपनी लाइफ में ये बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव होते हैं, बहुत अच्छे फिलैंथ्रोपिस्ट होते हैं, काउंसलर्स जो हैं बहुत अच्छे होते हैं। और अगर हम साइंटिस्ट की बात करें तो सबसे बेस्ट जो है ये लोग साइंटिस्ट सबसे ज़्यादा नंबर सेवन पर होते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इनको हर चीज़ के डेप्थ में जाने की जो है बहुत ज़्यादा आदत होती है। हर चीज़ इनको डीप में जब तक इनको कंप्लीट लॉजिक नहीं मिल जाएगा तब तक उस चीज़ को, आपके लॉजिक को ये ब्लाइंडली कभी भी अपनी लाइफ में जो है एक्सेप्ट नहीं करते हैं। इनको ऐसे आदत नहीं होती है हर चीज़ की जब तक ये तह तक नहीं जाएंगे। आप प्रोफेशंस की अगर बात करते हैं, सी I D में जितने भी सी I D officers होते हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स होते हैं, क्राइम ब्रांच के जितने भी लोग होते हैं, जहां पर उनको हर चीज़ के बहुत ज़्यादा एंड तक, तह तक जाना होता है, वो सारे जो है नंबर सेवन से बिलोंग करते हैं। पी एच डी अपनी लाइफ में अगर ये करते हैं तो ये बहुत सक्सेसफुल होते हैं। तो at the end of the day P H D भी क्या है, किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा आप थीसिस लिखते हैं, किसी भी चीज़ की बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाना, because मास्टर्स में भी ये बहुत ही एक हायर डिग्री होती है। तो दोस्तों नंबर सेवन जो है इस तरह के प्रोफेशंस इनके लिए बहुत अच्छे होते हैं। काउंसलिंग बहुत अच्छी करते हैं, साइकोलॉजिस्ट बहुत अच्छे होते हैं, साइकेट्री में भी आप लोग जा सकते हैं क्योंकि साइकेट्री एक मेडिसिन की ही ब्रांच है। बहुत अच्छे साइकेट्रिस्ट जो हैं ये लोग अपनी लाइफ में बनते हैं। इसके अलावा स्पोर्ट्स में भी ये लोग जा सकते हैं। अपनी फिटनेस का ये लोग अच्छे से ध्यान रखते हैं। कभी कभी थोड़ा सा लेजी हो जाते हैं, लेकिन otherwise they are good at sports. तो कहीं ना कहीं आप फिटनेस एक्सपर्ट भी बन सकते हैं, लोगों को फिटनेस गाइड कर सकते हैं, आप जिम ट्रेनर्स भी बन सकते हैं। क्योंकि आप स्पोर्ट्स में अच्छे हैं तो आप हमेशा अपनी हेल्थ पर ध्यान रखते हैं, आप फिट रहना पसंद करते हैं। और आपको जो है अपनी ऑकल्ट साइंसेस में भी ये लोग दोस्तों बहुत अच्छे होते हैं। योगा, मेडिटेशन, ज्योतिष, न्यूमरोलॉजी, वास्तु, जितनी भी जो भी हमारी ऑकल्ट साइंसेस की ब्रांचेस हैं उसमें भी ये लोग जो हैं बहुत अच्छा करते हैं। क्योंकि केतु को जो है कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी से बहुत ज़्यादा लिंक किया गया है और वैसे भी इन लोगों को स्पिरिचुअल रहना अच्छा लगता है। बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़, सोशलाइजिंग, बहुत ज़्यादा शो ऑफ, दिखावा जो है इनको अपने जीवन में नहीं अच्छा लगता। They like peace, they like calmness, they don't like show off जो है इनको ये चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती हैं। जितने भी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें भी ये लोग अच्छे होते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कुछ कहानियाँ जिसमें बहुत ज़्यादा सस्पेंस होता है, जो सपोज़ किसी भूतों से रिलेटेड होता है या इस तरह से रिलेटेड होता है, विचेस से रिलेटेड होता है, तो उन चीज़ों में भी ये लोग बहुत अच्छे होते हैं। इनका ऑरा जो होता है दोस्तों हीलिंग में ये लोग बहुत जल्दी सामने वाले के ऑरा को पहचान लेते हैं, इनको समझ आ जाता है। अगर इनके आसपास कुछ भी नेगेटिविटी होती है तो उस चीज़ को भी ये लोग बहुत जल्दी से जो है अपनी लाइफ में पहचान लेते हैं। ये स्पोर्ट्स में भी जा सकते हैं, म्यूज़िक में भी जा सकते हैं, पेंटिंग्स में भी जा सकते हैं। ये सारे प्रोफेशंस जो हैं इनके लिए बहुत ज़्यादा सूट करते हैं। किसी भी चीज़ का आपने एक सपोज एक हायर लेवल जो है देख लिया, एक हॉलिस्टिक अप्रोच आपने देख लिया एक ग्लोबल लेवल पर, पर अगर उनकी तह तक जाना है, उनके डेप्थ में जाना है, तो नंबर सेवन से अच्छा जो है वो काम कोई भी नहीं कर सकता। कभी कभी जो है मेडिटेशन, बहुत अच्छे मेडिएटर्स भी ये लोग बहुत अच्छे बनते हैं। मीडिएटर होता है कि बिचौलिया जिसे हम हिंदी में कहते हैं, किसी भी चीज़ के बीच के लिए, जैसे जो एजेंट्स होते हैं वो लोग, वो भी ये लोग बहुत अच्छे होते हैं। मेडिटेशन भी ये लोग बहुत अच्छी करते हैं। ईश्वर को जो है, ईश्वर से इनका एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है। दोस्तों केतु का स्पिरिचुअलिटी से बहुत अच्छा कनेक्शन है, तो पूजा पाठ में भी ये लोग रहते हैं। स्पिरिचुअलिटी का मतलब दोस्तों सिर्फ ये नहीं होता कि पूजा पाठ करना, स्पिरिचुअलिटी के और भी एंगल्स होते हैं। It means इनका डिवाइन से जो है एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है अगर हम केतु की बात करें तो। इनके लिए सिर्फ मैं यही एडवाइस देना चाहूँगी, आप गणेश भगवान की आराधना जितना ज़्यादा हो सकता है वो आप अपनी लाइफ में हमेशा करते रहें।
गणपति जी आपके जीवन में आपकी हर चीज़ में जो है वो हमारे विघ्न हरता है, आपकी हर बाधा को वो आपसे आपकी लाइफ से दूर करेंगे। ट्यूसडे को जाकर आप मंदिर में किसी भी आ, मंगलवार को किसी भी मंदिर में सेवा कर सकते हैं। आपका केतु बहुत अच्छा होगा। स्ट्रीट डॉग्स को आप खाना खिलाइए, उन्हें मीठा ज़्यादा नहीं देना है आ, क्योंकि उनको और इन्फेक्शंस होते हैं। बट स्ट्रीट डॉग्स की आप जितनी ज़्यादा सेवा करते हैं उतना आप अपनी लाइफ में सक्सेस को जो है बहुत ज़्यादा अचीव करते हैं अपने जीवन में। तो दोस्तों ये थी कुछ गाइडलाइंस जो नंबर सेवन को जो है अपने लाइफ में फॉलो करनी चाहिए। अब बात करते हैं बोनस टिप की। दोस्तों आजकल का जो यूथ है, आजकल के जो यंगस्टर्स हैं, बहुत ज़्यादा इंसोम्निया की प्रॉब्लम्स आ रही है। इंसोम्निया होता है स्लीपलेसनेस, जब आपको नींद नहीं आती है। जब भी आपको ऐसा लगता है आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, आपको रात को नींद नहीं आती है, तो आप लेवेंडर ऑयल को थोड़ा सा जो है अपने फोरहेड पर लगा सकते हैं, अपने आईब्रोज पर आप जो है लेवेंडर ऑयल को लगा सकते हैं। रात को इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जो है अपने आसपास बिल्कुल भी रख के नहीं सोइए। मोबाइल को, I know it's very difficult, लेकिन मोबाइल को अपने से थोड़ा सा दूर रख के सोइए। कोई भी जो है सूदिंग लाइक वार्म म्यूजिक अगर आपने सुनना भी है तो वो आप सुनिए। कोई भी मेडिटेशन म्यूजिक जो है आप सुन सकते हैं। रात को किसी से भी कोई भी तरह का कोई लड़ाई नहीं करना, कोई झगड़ा नहीं करना, कोई नेगेटिव बात नहीं करनी। ईश्वर को thank you बोलकर आप सो जाइए। कि अगर आपको लगता है कि आपको बहुत ज़्यादा स्लीप डिस्टर्बेंस हो रही है, आप फिर भी उठिए मत, आप वहीं पर ही सोए रहिए। रात को कोई भी स्ट्रेसफुल बात किसी से भी ना करनी है, ना हमें सोचनी है, क्योंकि रात को जो है हमारा सबकॉन्शियस ब्रेन जो है बहुत ज़्यादा एक्टिव होता है। अपने आसपास बहुत ज़्यादा ब्लैक कलर नहीं होना चाहिए। अपने घर से, अपने बेडरूम से कोई भी क्लटर है वो निकाल दीजिए। रुकी हुई घड़ियाँ जो हैं वो अपने घर से निकाल दीजिए। खराब इलेक्ट्रॉनिक्स जो है वो चीज़ भी आप अपने घर से निकाल दीजिए। घर को एकदम, अपने बेडरूम को एकदम साफ सुथरा और बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड रखिए। और वार्म मिल्क, गर्म दूध लेके आप पी के सोइए और फिर देखिए कि आपको नींद कैसे नहीं आती। तो ये थे कुछ टिप्स इंसोम्निया के लिए जो कि सभी यंगस्टर्स पर या सभी ह्यूमन बींग्स के लिए एप्लीकेबल हैं, सभी नंबर्स के लिए एप्लीकेबल हैं। आपकी host Numero Vanya signing off. Love you all. नमस्ते।